हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand G K very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे हिंदी वर्णमाला Part-2 के बारे में। दोस्तों इससे पहले हम हिंदी वर्णमाला स्वर एवं व्यंजन से संबंधित जो भी हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न थे उसका पार्ट वन दोस्तों कर चुके थे। और ये जो क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ ये मैं करा रहा हूँ आपको घटना चक्र के 2022 के संस्करण से। तो काफ़ी महत्वपूर्ण दोस्तों ये प्रश्न है जो कि आपके यूकेपीएससी और UKSSSC के सभी एग्जाम्स के लिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। खासकर अधिका-, अधिशासी अधिकारी कर राजस्व में 100 नंबर की दोस्तों आपकी हिंदी पूछी जानी है, उसमें 15 नंबर का केवल वर्णमाला वाला सेक्शन पूछा जाना है। अगर आप इस लेसन को अच्छे से कर देते हैं तो यहाँ पर आप 15 में से 15 नंबर ला सकते हैं। इसी के साथ साथ जेई वाला एग्जाम हो गया या यूकेपीएससी या UKSSSC के जितने भी अन्य एग्जाम्स होते हैं, हर एग्जाम में लगभग लगभग आपके 20 नंबर की दोस्तों हिंदी पूछी ही पूछी जाती है। तो सभी एग्जाम्स के लिए वीडियो दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें। और दोस्तों अभी तक अगर आपने पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो उस पार्ट को आप लोग जरूर देख लें, क्योंकि बिना उस पार्ट को देखे हुए आप पार्ट सेकेंड के क्वेश्चंस को नहीं कर सकते हैं। क्योंकि पार्ट फर्स्ट में मैंने आपको बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल डिटेल्स बताई थी, क्या-क्या चीज़ें आपको याद रखनी है वह सभी चीज़ें बताई थी। और Part-2 में आज हम उससे आगे के क्वेश्चंस को करते हुए चलेंगे। पिछली वीडियो में दोस्तों हमने 30 क्वेश्चन किए थे, आज हम दोस्तों 31 से आगे के क्वेश्चन करते हुए चलेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि अगर आप हिंदी के प्रैक्टिस टेस्ट को अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो हमारी application Uttarakhand G K very easy tricks पर दोस्तों आपके, आपको हिंदी के टॉपिक वाइज टेस्ट मिल जाते हैं। आप वहाँ से भी प्रैक्टिस टेस्ट को अटैम्प्ट कर सकते हैं और अपनी हिंदी की तैयारी को अच्छी कर सकते हैं। तो पिछली वीडियो में हमने दोस्तों 30 तक के प्रश्नों के बारे में बात कर ली थी। आज बात करते हैं अपने आगे के प्रश्नों के बारे में। आज का हमारा 31वां प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है? ए, ऐ, उ और ओ। कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है दोस्तों? तो इसमें से जो बड़ा उ है वह संयुक्त स्वर नहीं है। संयुक्त स्वर कौन से होते हैं? ऐसे स्वर जो दो स्वरों से मिलकर बने होते हैं या जिन स्वरों का निर्माण दो स्वरों से होता है उन्हें संयुक्त स्वर कहते हैं। जैसे ए की बात करें दोस्तों तो अ धन ई से मिलकर ए बनता है। आई की बात करें दोस्तों तो अ धन ए से मिलकर आई बनता है। ओ की बात करें तो अ धन उ से मिलकर दोस्तों क्या होता है हमारा ओ बनता है, छोटा ऊ से, ठीक है। और वहीं दोस्तों बड़े ऊ की बात करें तो उ धन उ से मिलकर दोस्तों हमारा क्या बनता है, बड़ा ऊ बनता है। इसी कारण क्या है, ऊ संयुक्त स्वर नहीं है। ऊ क्या है, दीर्घ स्वर है, आप यह कह सकते हैं। बड़ा आ हो गया, बड़ा ऊ हो गया, ये आपके क्या है दोस्तों, दीर्घ स्वर हैं, ये आपको याद रखने हैं। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर कंठ तालव्य है? तो इसमें से दोस्तों जो ए है यह क्या होता है, कंठ तालव्य होता है। जैसे कि आप, मैंने आपको स्वर भी बताए थे, ओ आ, ई ई, उ ऊ, ए आई और ओ औ। बहुत बार दोस्तों आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है इनके उच्चारण स्थानों को लेकर। तो अ आ का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? अ आ का उच्चारण होता है कंठ से, ठीक है।
ई ई का उच्चारण कहाँ से होता है? ये होता है दोस्तों तालव्य से। और उ ऊ का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? ये होता है ओष्ठ से, ठीक है। अब देखिए ए और आई किससे मिलकर बनते हैं, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था ए जो बनता है अ धन ई से मिलकर ए बनता है, ठीक है। तो अ का उच्चारण कहाँ से हो रहा है? अ का उच्चारण होता है कंठ से, और ई का उच्चारण कहाँ से हो रहा है? ई का उच्चारण हो रहा है दोस्तों क्या, कहाँ से? तालवी से। तो ए और आई का जो उच्चारण माना जाता है वो माना जाता है कंठ तालवी से। कंठ तालवी से ए और आई का उच्चारण माना जाता है, क्योंकि ई ए का जो निर्माण होता है अ धन ई से होता है, आई का जो निर्माण होता है अ धन ए से होता है, इसलिए ए और आई का उच्चारण स्थान कंठ तालवी से माना जाता है। उसी प्रकार से ओ और औ की बात करें दोस्तों तो ओ का निर्माण होता है अ और उ से मिलकर, अ का उच्चारण होता है कंठ से और उ का उच्चारण होता है दोस्तों ओष्ठ से। तो ओ और औ को क्या कहा जाता है? ओ और औ को कंठोष्ठ कहा जाता है। ओ और उच्चार, ओ और औ का जो उच्चारण है वह कहाँ से होता है? कंठोष्ठ से होता है। तो उसी प्रकार यहाँ पे आपका प्रश्न पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा स्वर कंठ तालव्य है? तो ए और आई दोस्तों आपका क्या होगा? कंठ तालव्य होगा, ठीक है। औ का पूछा जाता तो ये क्या होता है? कंठोष्ठ होता। आ पूछा जाता तो और आ क्या होता है दोस्तों? इनका उच्चारण कंठ से होता है। ई पूछा जाता तो इसका उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? तालवी से होता है। ये आपको याद रखने हैं इनका उच्चारण स्थान। स्टार्टिंग के दो अ और आ का उच्चारण कंठ से, दूसरा ई, ई और ई इनका उच्चारण दोस्तों तालवी से। उ और उ का उच्चारण कहाँ से होता है? ओष्ठ से होता है। ए और आई का कंठ तालवी से, ओ और औ का दोस्तों कहाँ से होता है? कंठोष्ठ से होता है। तो आप देख सकते हैं ए और आई स्वर कंठ तालवी हैं, ओ और आर कंठीय हैं, ई ई तालवीय हैं और ओ और औ जो स्वर हैं वो आपके कंठोष्ठ हैं, जो मैंने आपको बता दिया कैसे आपको, अगर आपको दोस्तों ये पता नहीं चला ना ओ और औ का उच्चारण कहाँ से होता है, तो अ धन उ में आप तोड़ के देख लीजिएगा, अ का कंठ से, उ का ओष्ठ से, तो कंठोष्ठ से उसका उच्चारण हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है ए और आई का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो अ धन ई और अ धन ए से मिलकर यानी कि कंठ तालवी से इसका उच्चारण होता है, जो मैंने आपको बता दिया था। तो वर्गों के उच्चारण स्थान दो, दोस्तों आप देख सकते हैं कि तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य और ओष्ठ कहाँ कहाँ से किसका उच्चारण होता है, ठीक है। छोटी बड़ी और चौ वर्ग, य और सौ का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? तालवी से होता है। मूर्धन्य से किस किस का उच्चारण होता है? री का उच्चारण दोस्तों मूर्धन्य से होता है। ट वर्ग में ट, ठ, ड, ढ, ण का उच्चारण मूर्धन्य से होता है और र और मूर्धन्य सौ जो पे पेट कटा वाला सौ होता है इसका उच्चारण भी मूर्धन्य से होता है। दंत की बात करें दोस्तों तो तो वर्ग में त, थ, द, ध, न इसका उच्चारण दंत से होता है। मैंने आपको बताया भी दोस्तों के टी एम दो, ठीक है। इसका कंठ से क वर्ग का क ख ग घ ङ, तालवी से च वर्ग का च छ ज झ य, मूर्धन्य से ट वर्ग का ट ठ ड ढ ण, दंत से आपका तो वर्ग का तो थ द ध न और ओष्ठ से दोस्तों क्या होता है आपका? ओष्ठ से आपका प वर्ग का प फ ब भ म, इनका उच्चारण क्या होता है? ओष्ठ से होता है। इसी प्रकार स्वरों में भी मैंने आपको बता दिया, अ आ का उच्चारण जो होता है वो कंठ से होता है, ई ई का उच्चारण तालव्य से होता है, ठीक है, री का उच्चारण मूर्धन्य से होता है, उसी प्रकार से उ ऊ का उच्चारण आपका ओष्ठ से होता है, ठीक है। ऐसे कंठ तालव्य की बात करें तो ए और आई का उच्चारण आपका कहाँ से होता है? कंठ तालव्य से होता है। ओ और औ की बात करें तो इनका उच्चारण आपका कंठोष्ठ से होता है। और दंतोष्ठ दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण है, व और फ, व और फ। कभी कभी इसके नीचे आपको नुक्ता चिन्ह लगा हुआ मिलेगा। तो इसका उच्चारण कहाँ से होता है? इसका उच्चारण दंतोष्ठ से होता है। ये आपको दोस्तों याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में यह प्रश्न बहुत बार उच्चारण में पूछा जाता है कि दंतोष्ठ वर्ण कौन सा है या व और फ का उच्चारण कहाँ से होता है, तो दंतोष्ठ से होता है। ये चीज़ें दोस्तों आपको याद रखनी है, एग्जाम में आपसे पूछी जाती हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं। बाकी कभी कभी ये यो भी पूछा जाता है दोस्तों, आपका यो का उच्चारण कहाँ से होता है? तालव्य से होता है। व का उच्चारण कहाँ से होता है? दंतोष्ठ से होता है। ये देखिए सौ आप याद रख लीजिएगा, ये वाला जो सौ होता है इसको तालव्य सौ बोलते हैं, ये वाला जो सौ होता है इसे मूर्धन्य सौ बोलते हैं, और ये वाला जो सौ होता है इसे दंत्य सौ बोलते हैं। ये आप ऐसे करके इजीली याद रख सकते हैं। एक होता है दोस्तों ह का उच्चारण, ठीक है, तो ह का उच्चारण भी कहाँ से होता है? ह का उच्चारण भी कंठ से माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से शब्द में अनुनासिकता है, ठीक है, तो अनुनासिकता वाले चिन्ह को दोस्तों आपको याद रखना है, जिसमें इस प्रकार का चंद्रबिंदु चंद्रबिंदु लगे रहता है, इन शब्दों को अनुनासिक वाले चिन्ह कहा जाता है। तो इसमें से दोस्तों क्या संभालना आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, अनुनासिकता वाला चिन्ह हो जाएगा। तो थोड़ा सा एक्सप्रेशन देख लेते हैं। संभालना शब्द में अनुनासिकता का प्रयोग हुआ है। जिन शब्दों के उच्चारण में श्वास का निकास मुंह और नाक दोनों से होता है उन शब्दों को अनुनासिक शब्द कहते हैं। मेनली जो चंद्रबिंदु वाले शब्द होते हैं दोस्तों, इनका उच्चारण जो होता है मुंह और नाक दोनों से होता है, इसीलिए दोस्तों इन्हें क्या अनुनासिक शब्द कहा जाता है। और अनुनासिक मैंने आपको बताया था दोस्तों, जो हमारे स्पर्श व्यंजन होते हैं, क वर्ग, तो वर्ग, प वर्ग, जो भी जितने भी वर्ग होते हैं, पांच जो हमारे वर्ग होते हैं, उसका जो अंतिम वर्ण होता है दोस्तों वह हमारा क्या होता है, अनुनासिक कहलाता है, ठीक है, वो भी हमारे क्या होते हैं, अनुनासिक होते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, अनुनासिक स्वर वाला शब्द कौन सा है, ठीक है, तो इसमें से दोस्तों क्या पांव हमारा क्या हो जाएगा, अनुनासिक स्वर वाला शब्द हो जाएगा। इसका भी एक्सप्रेशन आप देख सकते हैं। जिन स्वरों के बोलते समय मुंह और नाक दोनों का प्रयोग किया जाता है उन्हें अनुनासिक स्वर कहते हैं। इन स्वरों को लिखते समय अनुनासिक चिन्ह चंद्रबिंदु का प्रयोग किया जाता है, जबकि अनुस्वार स्वर के बाद आने वाला व्यंजन है तथा इसे लिखते समय अनुस्वार के चिन्ह अंक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उपयुक्त में पांव जो है दोस्तों वह अनुनासिक स्वर वाला शब्द है, क्योंकि इसमें जो इसका उच्चारण होता है मुंह और नाक दोनों का प्रयोग इसके उच्चारण में किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से शब्द अनुनासिक है? तो यहाँ पे भी दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, कंटीला क्या हो जाएगा, अनुनासिक हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है, वही एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको बता दिया था। अगला है, स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को क्या कहा जाता है? तो स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को दोस्तों मात्रा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। स्वरों के उच्चारण में लगने वाला जो समय होता है दोस्तों उसे क्या कहा जाता है, उसे मात्रा कहा जाता है। अब मात्रा चिन्ह करके भी दोस्तों एक टॉपिक होता है कि किसका मात्रा चिन्ह क्या होता है। अगर आपसे पूछा जाता है दोस्तों ऐसा कौन सा वर्ण है जिसका कोई भी मात्रा चिन्ह नहीं होता है दोस्तों, तो अ का दोस्तों कोई भी मात्रा चिन्ह नहीं होता है, ये आपको याद रखना है। ऐसा कौन सा स्वर है जिसका कोई भी मात्रा चिन्ह नहीं होता है, इस प्रकार के प्रश्न भी एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। तो अ एक ऐसा वर्ण हो जाता है आपका जिसकी कोई भी मात्रा नहीं होती है। ऐसे अगर आप आ की बात करें ना, तो आ में दोस्तों इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है। छोटी ई की बात करें तो छोटी ई में इस प्रकार की आपकी मात्रा चिन्ह होता है, ठीक है। बड़ी ई की बात करें दोस्तों तो बड़ी ई में आपकी इस प्रकार की मात्रा चिन्ह होता है, ठीक है।
ऊ की बात करें, छोटा ऊ में दोस्तों आपका इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है, बड़ा ऊ में आपका इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है, ठीक है। वहीं बात करें ए की दोस्तों, तो ए में आपका इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है। ऐ की बात करें तो ए में आपका इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है। ओ की बात करें तो ओ में दोस्तों आपका इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है। औ की बात करें तो औ में आपका दोस्तों इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है, ठीक है। अंक की बात करें तो अंक में इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है और अहो की बात करें तो दोस्तों उसमें इस प्रकार का मात्रा चिन्ह होता है, ठीक है। और अनुनासिक किसको बोलते हैं? जिसमें चंद्र बिंदु लगाया जाता है उसे दोस्तों अनुनासिक बोलते हैं। तो अनुनासिक का मात्रा चिन्ह क्या है? चंद्र बिंदु है। और आगत स्वर का, आगत स्वर का पूछा जाए, आगत स्वर का मात्रा चिन्ह क्या है, तो इस प्रकार का हमारा आगत स्वर का मात्रा बिंदु है। इसमें क्या होता है, बीच में बिंदा नहीं आता है। ये आपको याद रखना, जिस प्रकार से डॉक्टर में लिखा जाता है, ठीक है। वहीं दोस्तों अंक और अहो, अंक को क्या बोलते हैं? अनुस्वार कहते हैं। अहो को क्या बोलते हैं? विसर्ग बोलते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है, अनुस्वार और विसर्ग। और इन दोनों को दोस्तों क्या बोलते हैं? अंक और अह को आयोग वहा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आयोग वहा कहा जाता है। ये आपको दोस्तों याद रखना है। सारा कॉन्सेप्ट मैंने मात्रा चिन्ह आपको बता दिए हैं। जो भी मात्रा चिन्ह होते हैं, अ जो होता है क्या होता है? अमात्रिक होता है, ये भी आपको याद रखना है। तो स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को मात्रा कहते हैं। मात्रा या उच्चारण के आधार पर स्वर तीन प्रकार के होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर, जो कि मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। ह्रस्व स्वर जिनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है वो हमारे कौन कौन से होते हैं दोस्तों? अ, ई, उ ह्रस्व स्वर होते हैं। और दीर्घ स्वर जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से अधिक समय लगता है। इसके अलावा जो बचे बड़ा आ, बड़ा ई, बड़ा उ, ए, आई, ओ, औ, ये हमारे दीर्घ स्वर हैं। और प्लुत स्वर जिनके उच्चारण में बहुत अधिक समय लगता है वह प्लुत स्वर कहलाते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, जिन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास वायु बिना किसी रुकावट के मुख से निकलती है उन्हें क्या बोलते हैं? तो जिन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास या वायु बिना किसी रुकावट के मुंह से निकलती है उन्हें दोस्तों क्या बोलते हैं? स्वर बोलते हैं, ठीक है। स्वरों का उच्चारण क्या होता है? सरल होता है, डायरेक्टली स्वरों का उच्चारण हो जाता है। स्वरों को बोलते समय किसी भी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, ठीक है, याद रखना है आपको। जिन ध्वनि के उच्चारण में श्वास बिना वायु बिना किसी रुकावट के मुख से निकलती है उसे स्वर कहा जाता है। इन वर्णों का उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है। और ये सभी चीजें दोस्तों मैं आपको डिटेक्ट में बता चुका हूँ। स्वर और व्यंजनों में क्या होता है? व्यंजनों का उच्चारण हमेशा स्वरों की मदद से होता है, ठीक है। वर्ण क्या होते हैं? वर्ण क्या होते हैं? सबसे छोटी इकाई होती है, ठीक है। और वहीं शब्द, शब्द का निर्माण क्या होता है? वर्णों से मिलकर बनता है, ये आपको याद रखना है। जिन ध्वनि के उच्चारण में श्वास बिना वायु के रुकावट के मुंह से निकलती है उन्हें स्वर कहा जाता है, याद रखना। स्वर किसका भेद है दोस्तों? स्वर किसका भेद है? अब यहाँ पे देखिए, स्वर सिर्फ पूछा गया कि स्वर किसका भेद है, या ऐसे पूछा जाता है कि व्यंजन किसका भेद है, तो ये दोस्तों वर्ण का भेद है। बहुत बार हम स्वर और व्यंजन एग्जाम में क्या होता है, जल्दीबाजी में स्वर, स्वर संधि याद आता है तो संधि ऑप्शन पहला है तो संधि लगाते हैं। नहीं दोस्तों, स्वर और व्यंजन मेनली वर्ण के भेद माने जाते हैं। हिंदी वर्णमाला को दो भागों में विभाजित किया गया है, स्वर और व्यंजन, ठीक है। और संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ठीक है। यहाँ पर केवल स्वर की बात की गई है तो यह वर्णों के विभाजन का ही अर्थ प्रकट करता है, याद रखना है। अगर स्वर संधि लिखा रहता तो फिर वहां पर वो संधि का भेद हो जाता। अगला प्रश्न है, मात्रा स्वर को क्या कहा जाता है? ये भी दोस्तों अच्छा प्रश्न है। मात्रा स्वर को क्या कहा जाता है? तो मात्रा स्वर को दोस्तों समरूप या ग्रेफीम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मात्रा स्वर को समरूप या ग्रेफीम कहा जाता है।
ये क्या होता है दोस्तों, मात्रा स्वर जो होता है यह नागरी लिपि में मात्रा पद्धति होती है। ये मात्राएं क्या होती है, स्वरों के चिन्ह की जो मात्राएं होती है, जो मैंने आपको बताई थी अ अमात्रिक है, उसके अलावा जो भी मात्राएं बताई थी उसी को दोस्तों वह जो मात्रा स्वर होते हैं उन्हें समरूप या ग्रेफीम कहा जाता है। थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन बात करते हैं कि नागरी लिपि में मात्रा पद्धति है, ये मात्राएं स्वरों के चिन्ह होती है। जब कभी कोई व्यंजन किसी स्वर के साथ आता है तो उसके साथ पूरा स्वर नहीं लिखा जाता, केवल स्वर की मात्रा लिखी जाती है। मात्रा स्वर को ही समरूप या ग्रेफीम कहा जाता है। जो मैंने आपको मात्राएं बताई ना, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ए, ऐ, इस प्रकार का दोस्तों आपको ये याद रखना है। ओ, जो भी मात्राएं बताई वह सभी मात्राएं जब व्यंजन को लिखा जाता है तो उसके साथ में स्वर पूरा नहीं आता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। केवल स्वर की मात्रा लिखी जाती है, उसी मात्रा स्वर को समरूप या ग्रेफीम कहा जाता है। ओ और औ किस प्रकार के वर्णन है, वर्ण है? तो ओ, ओ का उच्चारण अ धन उ से मिलकर बनता है। ओ का उच्चारण कंठ से, ओ का या उ का कहाँ से होता है दोस्तों, ओष्ठ से होता है, तो कंठोष्ठ हो जाएगा। ओ और औ किस प्रकार के वर्ण है, कंठोष्ठ वर्ण है, ठीक है। और इसी प्रकार से दोस्तों मैंने आपको एक और कॉन्सेप्ट पिछली वीडियो में बताया था, मुख द्वार या मुख विवर के खुलने के आधार पर विवृत स्वर जिसमें मुख द्वार पूरा खुलता है, अर्धविवृत जिसमें मुख द्वार आधा खुलता है। विवृत कौन सा है, आ। अर्धविवृत कौन सा है, अ, ए, औ और आ, आगत वाला आ, ठीक है, जिसके ऊपर इस प्रकार का बिंदु लगा रहता है, अर्धचंद्र बिंदु लगा रहता है, मतलब बिंदु नहीं होता है इसमें, ठीक है। ऐसी बात करें अर्ध संवृत कौन सा होता है, जिन स्वरों के उच्चारण में मुखद्वार आधा बंद रहता है, ए और ओ। संवृत क्या होता है, जिन स्वरों के उच्चारण में मुखद्वार लगभग बंद रहता है, छोटा ई, बड़ा ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ठीक है। तो ओ और औ क्या है, कंठोष्ठ वर्ण है। ओ को अर्ध संवृत और औ को अर्ध विवृत स्वर कहा जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। वस्तुतः कंठ द्वारा जीभ और होंठों के स्पर्श से बोले जाने वर्ण को कंठोष्ठ वर्ण कहा जाता है। कंठ तथा जीभ और होंठों के स्पर्श से बोलने जाने वाले को कंठोष्ठ कहा जाता है। जैसे आप ओ औ बोलेंगे तो कंठ और जीभ और होंठों के स्पर्श यहाँ पे होता है, ठीक है। दांत से जीभ और होंठों के स्पर्श से बोले जाने वाला वर्ण क्या होता है, दंतोष्ठ कहलाता है। व और फ दोस्तों याद रखना है, ये दंतोष्ठ आपके कहलाते हैं, ठीक है। नुक्ता चिन्ह भी इनके नीचे लगे रहता है। अगर नॉर्मली नहीं भी लगा ना एग्जाम में तब भी आपको दंतोष्ठ ही मारना है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में केवल व वर्ण ही दंतोष्ठ है, फ को भी दंतोष्ठ दोस्तों माना जाता है, ठीक है। मूर्धा और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्णों को मूर्धन्य कहते हैं, ठीक है। ये बता दिया मैंने आपको। तालु और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्णों को तालव्य वर्ण कहते हैं। तालव्य यानी कि हमारे मुंह का जो ऊपर वाला भाग होता है दोस्तों, वह हमारा क्या होता है, तालु या तालव्य कहलाता है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला है, किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालव्य है? तो कंठ तालव्य दोस्तों मैंने आपको बताया था ए और ए का उच्चारण स्थान क्या है, कंठ तालव्य होता है। कंठ और ए और धन से मिलकर बना होता है। कंठ तालव्य कौन कौन से हैं, ए और आई हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ। ए आई को कंठ तालव्य कहते हैं, उ ऊ को ओष्ठ कहते हैं, र और सौ को मूर्धन्य कहते हैं, अ और आ को क्या बोलते हैं, कंठ ध्वनिया कहते हैं। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इसने क्लासिफाइड कर दिया है। आई का उच्चारण स्थान क्या है, आई का दोस्तों अ धन ए से मिलकर बनता है, तो इसका उच्चारण स्थान कहाँ हो जाएगा, कंठ तालव्य हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। और ए को क्या बोलते हैं दोस्तों, ए को अर्धसंवृत स्वर भी कहा जाता है। तो ये चीजें दोस्तों आपको याद रखनी है क्योंकि एग्जाम में बार बार से यह चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, स्वर ए और ए का उच्चारण स्थान कौन सा है, तो कंठ तालव्य है, वही प्रश्न है बार बार, ठीक है।
औ धन ई से मिलकर बनता है और औ धन ए से मिलकर ऐ बनता है। मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो मात्रा के आधार पर दोस्तों स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर होते हैं। जीभ की क्रियाशीलता के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं, अग्र स्वर, पश्च स्वर और मध्य स्वर। मुख द्वार खुलने के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, विवृत, अर्धविवृत, अर्धसंवृत और संवृत। ओंठों की स्थिति के आधार पर स्वर दोस्तों दो प्रकार के होते हैं, अवृत्तमुखी और वृत्तमुखी। ये आपको याद रखना है। इस प्रकार से इनका विभाजन किया जाता है। पिछली वीडियो में मैं दोस्तों बता चुका हूं और इनके एग्जाम्पल आपको जरूर याद रखने हैं। एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, निम्न में से कौन सा मध्य स्वर है, निम्न में से कौन सा मध्य स्वर नहीं है, निम्न में से कौन सा ह्रस्व स्वर है, निम्न में से कौन सा दीर्घ स्वर नहीं है, निम्न में से कौन सा अर्धसंवृत स्वर है। ऐसी ऐ का उच्चारण देके बोल दिया जाएगा आपको, ए दे दिया जाएगा, ए में बोला जाएगा आपसे ऐ क्या है, अर्धविवृत दीर्घ स्वर है, विवृत समृत स्वर है। इस प्रकार के प्रश्न दोस्तों बहुत बार पूछे जाते हैं, तो आपको अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। जो भी चीजें मैंने आपको बताई हैं वो चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। वही है, मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें जो आपका ह्रस्व स्वर होता है अ ई उ री ह्रस्व स्वर होता है। दीर्घ स्वर में बड़ा बड़ा ई बड़ा उ ए आई ओ औ आते हैं। प्लुत स्वर में ओम राम इस प्रकार का प्लुत स्वर होते हैं, ठीक है। वर्ण तालिका के अनुसार ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत क्या है? तो ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत क्या है दोस्तों? ये हमारे स्वर होते हैं, ठीक है। उच्चारण की दृष्टि से स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। ये आपको याद रखना है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। और इनके एग्जाम्पल्स भी मैं आपको पहले बता चुका था, इसलिए यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। जिन ध्वनि, जिनकी ध्वनि केवल मुख से निकलती है वे क्या कहलाते हैं? तो जिसकी ध्वनि दोस्तों केवल मुख से निकलती है वो क्या कहलाते हैं? वह कहलाते हैं निरनुनासिक स्वर। क्या कहलाते हैं? अच्छा प्रश्न है। जिन स्वरों के उच्चारण में वायु केवल मुख से निकलती है उन्हें मौखिक या निर्नुनासिक स्वर कहलाते हैं। और जिन स्वरों के उच्चारण में वायु मुख के साथ साथ नाक से भी निकलती है, नाक और मुख दोनों से वायु निकलती है, उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? उन्हें अनुनासिक स्वर कहते हैं। तो निर्नुनासिक और अनुनासिक में आपको याद रखना है। निर्नुनासिक क्या होता है? इसमें ध्वनि केवल मुख से निकलती है, वे निर्नुनासिक है, जहां पर मुख और नाक दोनों से निकलेगी, अंदर चंद्र बिंदु वाले जो होते हैं मेनली वह अनुनासिक स्वर कहलाते हैं। इसी के साथ साथ जो भी हमारे वर्ग हैं उसके जो पंचमाक्षर हैं वह भी हमारे क्या कहलाते हैं? जैसे अंगो हो गया, यो हो गया, ण हो गया, नौ हो गया, म हो गया, यह भी क्या कहलाते हैं हमारे, यह भी अनुनासिक कहलाते हैं, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जिन स्वरों के उच्चारण में वायु केवल मुख से निकलती है उन्हें मौखिक या निर्नुनासिक स्वर कहते हैं, जैसे कि अ, आ, इ, ई, उ, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ऐसे चंद्र बिंदु वाले क्या हो जाएंगे? अनुनासिक हो जाएंगे। अच्छा दोस्तों यह प्रश्न है। अगला हमारा प्रश्न है, अब यहाँ पे आप देख लीजिए एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए हैं। ये दोस्तों ये तालिका आपको याद रख लेनी है, ठीक है। मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के स्वर हैं, ठीक है। जीभ की क्रियाशीलता के आधार पर तीन प्रकार के हमारे स्वर हैं, ठीक है। उसी प्रकार नाक, वायु का नाक और मुंह के रास्ते निकलने के आधार पर दो प्रकार के स्वर हैं, निर्नुनासिक और अनुनासिक। और ओंठों की स्थिति के आधार पर भी हमारे क्या होते हैं, दो प्रकार के स्वर स्वर होते हैं, मृतमुखी और अवृत्तमुखी, ठीक है। ह्रस्व स्वर जिनके उच्चारण में कम समय लगता है, अ, ई, उ, री, ठीक है। दीर्घ स्वर आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। इसके अलावा दोस्तों तीन के अलावा अ, ई, उ, री, चार के अलावा दोस्तों सभी जो स्वर बचे वह हमारे दीर्घ स्वर कहलाते हैं। ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। ऐसे अग्र स्वर अग्र स्वर क्या होता है? जिनके उच्चारण में जीभ का अग्रभाग काम करता है, छोटा ई, बड़ा ई, ए और आई, ठीक है। मध्य स्वर अ, जिसके उच्चारण में क्या होता है? हमारा जीभ का मध्य भाग काम करता है। और पश्च स्वर क्या होता है? जिनके उच्चारण में जीभ का पीछे वाला भाग काम करता है, यानी कि बड़ा आ, छोटा उ, बड़ा उ, ओ, औ और आ, ये हमारे क्या होते हैं? पश्च स्वर कहलाते हैं। ये एग्जाम्पल दोस्तों आपको याद रखने हैं। डायरेक्टली प्रश्न पूछ लिया जाएगा, निम्न में से कौन सा पश्च स्वर नहीं है, निम्न में से मध्य स्वर कौन सा है, निम्न में से अग्र स्वर कौन सा है। अगर आप यूके ट्रिपल सी और यूकेपीएससी के एग्जाम्स निकालेंगे तो अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर से बहुत बार दोस्तों प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। उसी प्रकार अनुनासिक, निरुनासिक से आपको याद रखना है, जहां पर वायु का नाक और मुंह दोनों के निकलती है उसे बोलते हैं अनुनासिक, और और जहां पर वायु केवल मुख से निकलती है उसे बोलते हैं निर्नुनासिक, ठीक है। निर्नुनासिक देखिए अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, आई, ओ, औ, ये सभी आपके क्या है? निर्नुनासिक है। अनुनासिक क्या होते हैं? वायु मुख और नाक दोनों से निकलती है। ये जो चंद्रबिंदु वाले होते हैं सभी जो दोस्तों हमारे होते हैं वह क्या कहलाते हैं? अनुनासिक कहलाते हैं। देख लीजिए आप, अ के ऊपर चंद्रबिंदु, आ के ऊपर, ई के ऊपर, बड़ी ई के ऊपर, तो बड़ी ई के ऊपर जब चंद्रबिंदु नहीं लगता है दोस्तों तो यहाँ पे क्या होता है? अंक की मात्रा ऐसे निकल जाती है, ऐसे उ, उ, ए, आई की मात्रा, जहाँ पे मात्रा होती है वहाँ पे चंद्रबिंदु क्या होता है? बिंदु में कन्वर्ट हो जाता है। ओ, औ में आप देख सकते हैं। इस प्रकार अगर आप देखिए आपको ओ और औ दे दिया जाएगा चंद्रबिंदु लगा के, तो आपको ध्यान से देखना है, ऐसे बिंदु लगा के दे दिया जाएगा। तो ये क्या है दोस्तों? ये निर्नुनासिक नहीं है, ये अनुनासिक है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में बहुत बार ऐसा होता है हम बिंदुओं को देखते ही नहीं है हिंदी में, और लगा भी होगा तो हम ये सोचते हैं कि ये इतने गलत लगा रखा है, लेकिन आपको ध्यान रखना है अनुनासिक और निनुनासिक। एग्जाम्पल आप देख लीजिए, अनुनासिक में सिंपल ओ आई ई उ ए आई ओ औ है, और सॉरी निरुनासिक में सिंपल है, अनुनासिक में क्या होता है? चंद्र बिंदु लगा हुआ है या फिर बिंदु लगा हुआ है मात्राओं के आगे, ठीक है। ऐसे दोस्तों बात करें ओठों की स्थिति के आधार पर, यानी कि बात करें हमारे होंठों की स्थिति के आधार पर दो प्रकार के स्वर होते हैं, वृत्तमुखी और अवृत्तमुखी। जिन स्वरों के उच्चारण में हमारे जो होंठ है या ओंठ है वह वृत्तमुखी या गोलाकार हो जाते हैं, उन्हें बोलते हैं वृत्तमुखी, ठीक है। जैसे कि ऊ, अगर आप ऊ बोलेंगे तो आपके होंठ क्या हो जा रहे हैं? गोल हो जा रहे हैं, ठीक है। उ, ऊ, ओ, औ, ये सभी आपके क्या वृत्तमुखी हैं। उ, ऊ, ओ, औ, ये आपके क्या है दोस्तों? वृत्तमुखी हैं। और वहीं अवृत्तमुखी की बात करें, जहां पर आपके मुख क्या हो रहे हैं? गोल नहीं हो रहे हैं, यानी कि उच्चारण के समय पे आपके ओंठ या जो आपके होंठ हैं वह गोलाकार नहीं होते हैं, जैसे कि अ, आ, इ, ई, ए, आई, वह आपके अवृत्तमुखी होते हैं। ये आपको दोस्तों डायरेक्टली याद रखने हैं। जब आप इनका उच्चारण करेंगे तो तब आपको खुद ही पता चलेगा। ह्रस्व स्वर जिसमें कम मात्रा लग रही है, अ, ई, उ, दीर्घ स्वर जिसमें ज़्यादा लग रही है, आ, बड़ी, बड़ा उ, इस प्रकार से, ठीक है। अग्र स्वर की बात करें जिनके उच्चारण में अग्र भाग काम कर रहा है, ई, ई, ए, आई। मध्य स्वर जिसमें बीच का भाग, अ, पश्च स्वर जिसमें पीछे का भाग, आ, उ। अगर आप बोलेंगे ना दोस्तों तो आप, आप फील कीजिए, आपके मुंह में जो फीलिंग आ रही होगी उसके हिसाब से आप इनको क्लासीफाइड कर सकते हैं। अवृत्तमुखी और वृत्तमुखी तो बहुत सिंपल है, जिसमें होंठ गोल हो रहे हैं, उ, उ, ओ, औ, इसमें ही होंठ गोल होते हैं। ऐसे प वर्ग में जैसे ओष्ठ कहा जाता है, प, फ, व, भ, म, सभी में आपके ओंठ क्या होते हैं? गोल, गोलाकार आकृति में होते हैं। तो इस प्रकार से आप इन प्रश्नों को याद रख सकते हैं। एक और कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताया था, मुख द्वार के खुलने के आधार पर चार प्रकार के होते हैं। विव्रत, जिसमें मुख द्वार पूरा खुल जाता है, आ हमारा क्या होता है? विव्रत होता है। कहते नहीं बच्चे से आकर खाना खिलाते हैं बच्चों में, आकर आ जब वो करता है तो पूरा मुंह खुल जाता है उसका, तो फिर उसको खाना खिलाते हैं, तो आकर कहते हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? विव्रत हो जाएगा। ऐसे ही क्या होता है संव्रत, जिसमें मुखद्वार लगभग बंद रहता है, छोटा ई, बड़ा ई, छोटा ऊ, और बड़ा ऊ। जब आप बोलेंगे ई ई उ ऊ तो आपका मुख देखिए आप बिल्कुल बंद सा है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन होता है अर्धविवृत और अर्धसंवृत में, जिनके उच्चारण में क्या होता है, मुख द्वार आधा बंद रहता है, ए और औ में मुख द्वार हमारा आधा बंद होता है। ऐसी अर्धविवृत की बात करें, इनके उच्चारण में क्या होता है, मुख द्वार आधा खुला रहता है, अ, ऐ, औ और आ, ये आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, स्वर संधि के प्रकार हैं। क्या है स्वर संधि के प्रकार दोस्तों? सॉरी, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, दीर्घ स्वर, ह्रस्व स्वर और प्लुत स्वर, उपयुक्त तीनों ही इसके प्रकार हैं जो मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, मात्रा या उच्चारण के आधार पर। अगला प्रश्न है, हिंदी की अग्र या अवृत्ताकार या संवृत्त ध्वनियां कौन सी हैं? तो अग्र भी है, अवृत्ताकार भी है और संवृत्त भी है दोस्तों। ये देखिए, ये अच्छा प्रश्न है, इसमें पूछा गया, इसी प्रकार के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अग्र ध्वनि, अब आपको बताना चाहिए कि अग्र ध्वनियां कौन कौन सी होती हैं जिनके उच्चारण में जीभ का आगे वाला भाग काम करता है, ई ई ए आई। तो अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, ई भी है, ए भी है, ये तो अग्र हो गया। अब बात करते हैं संवृत्त स्वर कौन से होते हैं जिनमें हमारा मुख द्वार लगभग बंद रहता है। इसमें क्या होता है, ई ई उ उ, तो यहाँ पे क्या हो गया, संवृत्त क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। अवृत्ताकार की बात करें जिसमें हमारे होंठ क्या होते हैं, गोलाकार आकृति में नहीं होते हैं, तो ई और ए दोनों में नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्यों होगा? क्योंकि देखिए अग्रस्वर भी है, अग्रस्वर ई ई ए आई अग्रस्वर होते हैं, अवृत्ताकार भी है क्योंकि इसमें क्या होता है, हमारे होंठ की आकृति क्या होती है, गोल नहीं होती है, ठीक है। और समृद्ध भी है, समृद्ध क्यों है, क्योंकि इसमें हमारा मुखद्वार क्या होता है, लगभग बंद रहता है, ई ई उ उ, ये आपको याद रखना है। इस प्रकार से आपका आंसर ई हो जाएगा, ठीक है। ए इसलिए नहीं होगा क्योंकि दोस्तों ए क्या है हमारा, ए हमारा दोस्तों समृद्ध नहीं है, ए हमारा क्या है, अर्ध समृद्ध है, ये आपको याद रखना। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, जिह्वा के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण, ठीक है। समृद्ध स्वर, अर्ध समृद्ध स्वर, अर्धविवृत स्वर और विवृत स्वर, ये एग्जाम्पल तो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। समृद्ध क्या होते हैं, अब इसमें भी अलग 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 क्लासिफिकेशन किया गया। देखिए अग्र संवृत स्वर और पश्च समृद्ध स्वर, अर्ध समृद्ध स्वर में भी देखिए अग्र अर्ध समृद्ध स्वर और पश्च अर्ध समृद्ध स्वर, ऐसी अग्र अर्धविवृत स्वर और मध्य अर्ध विवृत स्वर और पश्च अर्धविवृत स्वर, ठीक है। ऐसी बात करें विवृत में भी दोस्तों आपका क्या होता है, विवृत स्वर के बारे में और पश्च विवृत स्वर के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों समृद्ध स्वर कौन कौन से होते हैं, ठीक है। ई ई उ उ आपके क्या होते हैं, समृद्ध स्वर होते हैं, जिसमें से अग्र स्वर कौन कौन से हैं, ई और ई अग्र स्वर हैं, उ और उ क्या होता है, पश्च स्वर होते हैं। इसी कारण अग्र समृद्ध स्वर हो जाएगा ई ई और उ उ हो जाएगा पश्च समृद्ध स्वर, ठीक है। ऐसे ए जो हो जाएगा दोस्तों अर्ध समृद्ध स्वर, अग्र अर्ध समृद्ध स्वर हो जाएगा, ओ जो हो जाएगा पश्च अर्ध समृद्ध स्वर हो जाएगा, और वैसे ए और ओ जो होते हैं अर्ध समृद्ध स्वर कहलाते हैं। ऐसे अर्ध विवृत क्या होते हैं, ऐ अ, ऐ, औ, ये क्या होते हैं दोस्तों? अर्धविवृत स्वर होते हैं। ऐसी अगर अर्धविवृत स्वर कौन सा हो जाएगा? ए हो जाएगा, मध्य अर्धविवृत स्वर हो जाएगा अ, और पश्च अर्धविवृत स्वर हो जाएगा औ, ठीक है। ऐसे बात करें विवृत स्वर एक ही होता है आ, जो कि क्या होता है? पश्च स्वर भी होता है, तो पश्च विवृत स्वर हो जाएगा आ। ये आपको चीजें दोस्तों याद रखनी है, अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर, और उसके आधार पर दोनों का मिक्सअप ये आपका यहाँ पे कंक्लूजन है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक स्वर नहीं है? ठीक है, तो रॉ दोस्तों आपका क्या है यहाँ पे स्वर नहीं है, रॉ क्या है आपका व्यंजन है, याद रखना है। बाकी अन्य आपके क्या है? स्वर हैं। ये मैंने आपको बता दिया था। हिंदी वर्णमाला में वर्णों की आपकी संख्या बावन होती है लेखन के आधार पर, जिसमें तेरह स्वर होते हैं और क्या होते हैं दोस्तों? उनतालीस व्यंजन होते हैं। अगर उच्चारण के आधार पर देखा जाएगा तो ग्यारह स्वर होते हैं और तैंतीस दोस्तों क्या होते हैं आपके? व्यंजन होते हैं, ठीक है। इन तेरह में दोस्तों दो क्या होते हैं हमारे? दो हमारे आयोगवाह होते हैं। यहाँ से बहुत बार दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है आयोगवाह, ठीक है, याद रखना है अंक और ओहो, ये हमारे क्या होते हैं? आयोगवाह होते हैं, ठीक है। जिसमें अंकों को दोस्तों क्या कहते हैं? अंकों को अनुस्वार कहते हैं और अह को क्या बोलते हैं? इसे दोस्तों विसर्ग कहा जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। आयोगवाह न तो मूलतः स्वर होते हैं, न ही व्यंजन होते हैं। आयोगवाह का दोस्तों अर्थ भी आपको याद रखना है, योग न होने पर भी जो साथ रहता है उसे आयोगवाह बोलते हैं। अ धन योग धन वाह करके इसका उच्चारण होता है, ठीक है। वह वर्ण जो व्यंजनों के साथ जुड़कर श्रृंगार वहन नहीं करते, केवल स्वरों के साथ प्रयुक्त होते हैं, आयोगवाह कहलाते हैं। इस प्रकार से भी आप इसको डेफिनाइन कर सकते हैं। अंक और अह क्या होते हैं? आयोगवाह कहलाते हैं। अंक को अनुस्वार और अह को विसर्ग कहा जाता है। ये चीज़ें दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखनी है। इनका मात्रा चिन्ह भी याद रखना है। ये अंक का मात्रा चिन्ह है और ये अह का मात्रा चिन्ह है। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है। ऐसी अनुस्वार और अनुनासिक में अंतर भी दोस्तों आपका पूछा जाता है। अनुस्वार क्या होता है? अंक की मात्रा होती है। और अनुनासिक में क्या होता है? चंद्र बिंदु दोस्तों आपका होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ऐसे ही एक क्वेश्चन होता है वर्ण विच्छेद वाला, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। और घोषत्व के आधार पर भी स्वर दो प्रकार के होते हैं, सघोष और अघोष। और सभी स्वर क्या होते हैं? सघोष होते हैं, आपको याद रखना है, सभी स्वर सघोष होते हैं, ठीक है। और सभी स्वर क्या होते हैं दोस्तों? सभी स्वर क्या होते हैं? अल्प प्राण होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। सभी स्वर क्या होते हैं? सभी स्वर आपके क्या होते हैं दोस्तों? अल्प प्राण होते हैं, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। सघोष अल्प प्राण होते हैं सभी स्वर। ऐसे दोस्तों बात करें हवा के मुख्य या नाक से निकलने के आधार पर निनुनासिक और अनुनासिक, ये भी आपको बता दिया। जाति के आधार पर भी स्वर दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, सवर्ण स्वर यानी कि सजाती स्वर और असवर्ण स्वर यानी कि विजाती स्वर। ये भी आप मोटा मोटा अगर याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं, ठीक है। बाकी मूर्धन्य स्वर दोस्तों एक ही होता है, याद रखना आपको। री जो होता है आपका, री जो होता है यह मूर्धन्य स्वर होता है, ठीक है। ये दोस्तों यहाँ पर हमारा स्वर वाला टॉपिक लगभग लगभग हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। जो जो भी पॉइंट आपके स्वरों से पूछे जा सकते थे वो मैंने आपको सारे ही बता दिए, ठीक है। अब आगे एक दो प्रश्न और होंगे स्वरों से। उच्चारण स्थान की दृष्टि से हिंदी के अ और आ स्वर हैं, क्या है दोस्तों? ये क्या है? कंठी है, जो मैंने आपको बता दिया था अच्छे तरीके से पहले ही, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण स्वर जो एग्जाम्पल में दिए गए देखिए, अ और आ उच्चारण की दृष्टि से क्या कंठी वर्ग है। ह क्या होता है? ह हमारा ह का उच्चारण भी दोस्तों कहाँ से होता है? कंठ से ही होता है, ये आपको याद रखना है। सघोष होता है, उसमें होता है, महाप्राण होता है, निनुनासिक व्यंजन वर्ण होता है, जो मैं आगे बताऊंगा। और क्या है? मध्य स्वर होता है, आ पश्च स्वर होता है, तालव्य में चौ वर्ग, ई ई, य और स्व तालव्य में आते हैं, मूर्धन्य में ट वर्ग आता है, ट ठ ड ढ ण, ट वर्ग में पूरे आ जाएंगे, री आ जाएगा, र आ जाएगा, स्व आ जाएगा, ठीक है। ओष्ठ वर्ग में प वर्ग, छोटा ऊ और बड़ा ऊ आते हैं, ठीक है। ये चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब दोस्तों यहाँ से हमारा अगला टॉपिक शुरू हो रहा है व्यंजन। तो व्यंजन के बारे में भी कुछ फैक्ट्स हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। व्यंजन की बात करें दोस्तों तो कंठी व्यंजन, घ का उच्चारण कहाँ से होता है? घ का उच्चारण दोस्तों हमारे कहाँ से होता है? कंठी से होता है। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, पांच वर्ग, ठीक है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? पच्चीस हमारे स्पर्श व्यंजन होते हैं जिसमें पांच वर्ग आते हैं। क वर्ग, अगला है चौ वर्ग, अगला है दोस्तों ट वर्ग, उसका अगला है तो वर्ग और उससे अगला है दोस्तों प वर्ग, ठीक है। एक ही कॉन्सेप्ट से आपके मैं सारे क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है। क वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? कंठे से होता है, ठीक है। चौ वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? तालव्य से होता है। ट वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? मूर्धन्य से होता है, ठीक है। तो वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? दंती से होता है। और प वर्ग का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? ओष्ठ से होता है। कहाँ से होता है? ओष्ठ से। तो इसके ट्रिक क्या है? के टी एम डी ओ, के टी एम दो, ठीक है। तो के से मतलब कंठ। क वर्ग में दोस्तों हर वर्ग में क्या होता है? पांच पांच वर्ण हमारे आते हैं। क वर्ग में क्या आता है? क आता है, ख आता है, ग आता है, घ आता है और अंग आता है, ठीक है। ऐसे चौ वर्ग में चौ, छ, ज, झ और यो आता है, ये वाला यो आता है, ठीक है दोस्तों, ये वाला यो नहीं होता, यो होता है, ठीक है। ऐसे ट वर्ग की बात करें तो ट वर्ग में आता है ट, ठ, ड, ढ और ण, ये आते हैं, ठीक है। ऐसी बात करें तो वर्ग में तो त, थ, द, ध और नौ आते हैं, ठीक है। प वर्ग की बात करें तो प, फ, ब, भ और म आते हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो क वर्ग में जो जो भी आएंगे उसका उच्चारण कहाँ से होता है? होता है दोस्तों कंठ से होता है। क, ख, ग, घ, ङ, इन सभी का उच्चारण कहाँ से होता है? कंठ से होता है। अगला हमारा चौ वर्ग में जो आएंगे दोस्तों चौ, छ, ज, झ, य, इनका उच्चारण कहाँ से होता है? तालव्य से होता है। अगला जो ट वर्ग होता है ट, ठ, ड, ढ, ण, इनका उच्चारण कहाँ से होता है? मूर्धन्य से होता है। अगला जो आएगा त, थ, द, ध, न, दंती वर्ग, जिनका उच्चारण कहाँ से होता है? दांत से होता है। अगला आएगा प, फ, ब, भ, म, इनका उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? ओष्ठ से होता है। कहाँ से होता है? ओष्ठ से होता है, ठीक है। अब तालव्य क्या होता है? मुंह के भीतर जो हमारा छत वाला भाग होता है ना, छत वाला भाग जो होता है, ऊपर का छत, छत वाला भाग जो होता है वह क्या होता है? तालव्य कहलाता है। चौ, छ, टौ। देखिए टौ में देखिए जो आपकी जीभ है ना ऊपर साइड को छू रही है, ऊपर वाली छत को छू रही है, लेकिन आगे साइड को छू रही है। टौ, ठ, ड, ढ, ण, ठीक है। ऐसी बात करें तालव्य में चौ, छ, ज, वही जीभ जो आपकी आगे आ रही थी ना वो जीभ पीछे पीछे को चले जाती है, चौ, छ, ज, ज, ऐसे करके बोल के भी आप याद रखिए। कंठ में सीधे कंठ से उच्चारण होता है, दंती में तो, थो, दो, धो, नौ, दांत पर टच, टच होती है जीभ, ओष्ठ में आपके होंठ प, फ, ब, भ, म, होंठ से आप बोलते हैं तो ओष्ठ हो जाएगा। इस प्रकार से आप इसको याद रख सकते हैं दोस्तों, जो कि बहुत ही सिंपल है, आराम से आप याद रख सकते हैं, ठीक है। ऐसी ह की बात करें दोस्तों तो ह का उच्चारण भी कहाँ से होता है? कंठी वर्ग में होता है। ह का उच्चारण भी कहाँ से होता है? कंठी वर्ग से ही होता है, ठीक है। चौ वर्ग में ही दोस्तों क्या आता है? एक आता है चौ वर्ग, इसका उच्चारण तालव्य से होता है, इसमें आता है ऐसे जो ये वाला सौ होता है दोस्तों, इसको बोलते हैं हम तालव्य सौ, ठीक है। क्या बोलते हैं? तालव्य सौ बोलते हैं, ठीक है। ऐसे मूर्धन्य में क्या होता है? इसको बोलते हैं मूर्धन्य सौ, जो मैंने आपको यहाँ पे बता रखा है। ये देखिए, ये, ये है मूर्धन्य सौ। ऐसे ये होता है दंत्य सौ। ये आपका दोस्तों क्या हो जाएगा? इसका उच्चारण क्या होता है? दंत से होता है। इन सौ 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 के उच्चारण भी आपको दोस्तों याद रखने हैं। वो और फ दोस्तों हमारे क्या कहलाते हैं? दंतोष्ठ कहलाते हैं। ये दोस्तों आपको याद रखना है, ठीक है। ऐसे अंतस्थ व्यंजन होते हैं दोस्तों हमारे चार। देखिए चार हमारे अंतस्थ व्यंजन होते हैं, य व र ल, ठीक है। जिसमें व का उच्चारण तो दंतोष्ठ से हो गया, य का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? तालव्य से होता है। र का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? मूर्धन्य से होता है, ठीक है। र का उच्चारण कहाँ से होता है? मूर्धन्य से होता है। और ल का उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों? दंत से होता है, ये आपको याद रखना है। ऐसे उसमें की बात करें, सौ सौ एक एक सौ हो गया तालव्य सौ, दूसरा हो गया मूर्धन्य सौ, तीसरा हो गया दंत सौ। और ह का उच्चारण कहाँ से होता है? ह का उच्चारण कंठ से होता है। ये मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया है। आप देखिए घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? कंठ है। बताएं क वर्ग में सभी का उच्चारण क्या होता है? कंठ से होता है। ऐसी कंठ वर्ण कौन सा है दोस्तों इसमें से? ओ हमारा क्या है? ओ और आ क्या होता है? इनका उच्चारण कहाँ से होता है? कंठ से होता है। क ख ग घ ङ और अ और आ का उच्चारण क्या होता है? कंठ से होता है। ये कंठी वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। निम्न में से कंठी वर्ण कौन सा है? तो आ और ह और विसर्ग दोस्तों ये हमारे क्या होते हैं? कंठी वर्ग में आते हैं। आ का उच्चारण भी कंठ से होता है, ह का उच्चारण भी दोस्तों क्या से होता है? कंठ से ही होता है। ये आपको याद रखना है। ह का उच्चारण भी कंठ से ही होता है। ह को ही दोस्तों क्या कहते हैं? ह को ही स्वर तंत्री या अलीजीवी या काकल्य वर्ण भी कहा जाता है। ये प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा। काकल्य वर्ण किसको कहा जाता है? ह को कहा जाता है। स्वरतंत्री वर्ण किसको कहा जाता है? ह को कहा जाता है। और अलीजीवी वर्ण किसको कहा जाता है? ये भी ह को ही कहा जाता है, ठीक है। और विसर्ग भी क्या होता है? विसर्ग भी हमारा कंठ्य वर्ण ही है, ये याद रखना है। अ आ क ख ग घ ङ ह और अ जो आपका होता है यह कंठ्य वर्ण के अंतर्गत आते हैं। निम्न से कौन सी कंठ्य ध्वनियां हैं? तो क और ख क्या है? कंठ्य ध्वनियां है, क ख ग घ ङ, ये मैंने आपको बता दिया। कंठ और निचली जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण क्या होते हैं? कंठ कहलाते हैं। इसमें अ और आ आते हैं, क वर्ग के सभी आते हैं, ह आता है और विसर्ग आते हैं। हिंदी की कंठ ध्वनि कौन सी है? तो हिंदी की कंठ ध्वनि दोस्तों ऑप्शन में से ह है, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों अगर आपको कॉन्सेप्ट याद है ना, के टी एम दो वाला, सभी क्वेश्चन आप आसानी से कर लेंगे। ह कंठ ध्वनि है, कंठ ध्वनि के अंतर्गत क वर्ग, अ और आ और यही आते हैं। ई जो है तालवी है, तो जो है दंती है, फ जो है दोस्तों ओष्ठ्य वर्ण है। तो वर्ण भी आपको याद है, क ख ग घ ङ। पहले के पांच कंठ, दूसरे के पांच च छ ज ज य तालव्य, अगले के पांच ट ठ ड ढ ण मूर्धन्य, अगले के पांच त थ द ध न दंत्य और अगले के पांच प फ ब भ म ओष्ठ्य, ठीक है। इसमें दोस्तों एक आता है अणो और अढो, ड के नीचा बिंदी और ढ के नीचा बिंदी। तो अणो और अढो ये क्या होता है दोस्तों? अणो और अढो दोस्तों हमारा होता है क्या? द्विगुण व्यंजन या उत्क्षिप्त व्यंजन दोस्तों इनको कहा जाता है क्या? द्विगुण या उत्क्षिप्त व्यंजन इन्हें कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
अगला हमारा प्रश्न है, चौ छ जो झ यो का उच्चारण कहाँ से होता है? तो चौ वर्ग के टी, चौ वर्ग कहाँ से होता है? टी टी एम, यानी कि तालवी से इसका उच्चारण होता है। तो तालु से चौ छ जो झ यो का उच्चारण होता है। इसके अलावा दोस्तों यो का उच्चारण भी कहाँ से होता है? यो का उच्चारण भी तालव्य से ही होता है, ठीक है। और ये जो सौ है दोस्तों, ये इसे तालव्य सौ ही बोलते हैं। इसका उच्चारण भी कहाँ से होता है? तालव्य से ही होता है। तालव्य यानी कि जब आप बोलेंगे तो आपका जो मुंह के भीतर की ऊपरी छत का पिछला वाला भाग होता है, चौ छौ, आपकी जो जीभ है ना पीछे वाले भाग पे टच करेगी, ऊपर का जो तालु है उसके पीछे पे, और मूर्धन्य में आगे वाले भाग पे टच करेगी, ठीक है। तो चौ छ जो जो का उच्चारण कहाँ से होता है? ये होता है तालव्य से। यो का उच्चारण देखिए, इस यो का उच्चारण भी तालव्य से होता है, तो यो का उच्चारण भी कहाँ से होता है? तालव्य से होता है। और जो तालव्य सौ है, इस सौ को तालव्य सौ करके आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। चौ वर्ग में चौ छ जो जो यो का उच्चारण तालु से होता है, तो थो दो धो नौ तो वर्ग का उच्चारण दंत से होता है, और प वर्ग में प फ ब का उच्चारण ओष्ठ से होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यंजनों में से कौन से व्यंजन कौन से व्यंजन का उच्चारण तालु से होता है? तालु से होता है होगा, ठीक है प्रश्न दोस्तों। तो तालव्य से किसका उच्चारण होता है दोस्तों? यहाँ पे छ का उच्चारण दोस्तों क्या होता है? तालव्य से होता है। ये आपको याद रखना है, मैंने आपको बता ही दिया, वही चीजें यहाँ पे लिखी गई हैं। सौ का उच्चारण, इसको, इस सौ को क्या बोलते हैं दोस्तों? इस सौ को तालव्य सौ बोलते हैं। ये वाला सौ आएगा दोस्तों, इस सौ को मूर्धन्य सौ बोलते हैं, और इस प्रकार का सौ आएगा तो इसको दंत्य सौ बोलते हैं, ये आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। तालु और जीभ के स्पर्श से बोलने जाने वाले वर्ण क्या है? तालव्य होते हैं। अगला दोस्तों, सौ का ध्वनि क्या है? सौ क्या है दोस्तों? तालव्य है, ये मैंने आपको बता दिया फिर से वही। अगला प्रश्न, निम्नलिखित तालव्य ध्वनि कौन सी है? तो ये जो सौ है ये तालव्य स्वर कहलाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यो जो है ये भी क्या है? तालव्य है। अगला है टॉ जो है दोस्तों, टॉ वर्ग में मूर्धन्य व्यंजन आते हैं, प वर्ग में ओष्ठ्य व्यंजन आते हैं, ये मैंने आपको बता ही दिया मोटा मोटा कॉन्सेप्ट। अगला है चौ वर्ग की ध्वनियां किस वर्ग में आती हैं? तो चौ वर्ग, चौ छ जो झ यो, ये क्या आता है? सभी क्या है? तालव्य वर्ग में आती है। बेसिक से क्वेश्चन है दोस्तों। ई ई चौ छ जो जो ये भी क्या है? तालव्य वर्ग में ही इसका उच्चारण होता है। बेसिक सा क्वेश्चन है दोस्तों, ये मैं आपको सारे क्वेश्चन करवा चुका हूँ, खासकर आपको इसमें य और सौ याद रखना है, बाकी ये तो आप के टी एम दो से याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, किस व्यंजन का उच्चारण स्थान तालव्य है? तो इसमें से दोस्तों आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताना है कि किसका उच्चारण स्थान आपका क्या है? तालव्य है। तो इसमें से चौ छ ज झ झ का उच्चारण क्या हो जाएगा? तालव्य से हो जाएगा, ठीक है। और अन्य वर्णों का उच्चारण दिया है, नौ का दंत से होता है, मौ का, ये आप दोस्तों कॉन्सेप्ट से कर सकते हैं। उच्चारण स्थान के आधार पर यौ व्यंजन है, यौ जो होता है दोस्तों यह, इसको क्या बोलते हैं? नासिक के व्यंजन भी बोलते हैं, ठीक है, नासिक के व्यंजन भी बोलते हैं या अनुनासिक व्यंजन भी इनको बोला जाता है। और इसका उच्चारण कहाँ से होता है? तालव्य से भी होता है। अगला प्रश्न है, यौ जो है दोस्तों क्या है? तालव्य व्यंजन होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। यौ का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? यौ भी दोस्तों क्या है हमारा? तालव्य व्यंजन ही है। अगला है तालु है, यौ का उच्चारण स्थान तालु और जीभ के स्पर्श से होता है। ई ई चौ वर्ग और सौ का उच्चारण भी तालु और जीभ के स्पर्श से ही होता है, ये मैंने आपको बता दिया था पहले ही, ठीक है। आगे बात करते हैं, वही दोस्तों बेसिक सा क्वेश्चन है। अगला हमारा प्रश्न है ङ का उच्चारण कहाँ से होता है, ठीक है, सॉरी ये होगा डॉ का, डॉ का उच्चारण कहाँ से होता है, ठीक है। तो डॉ का उच्चारण दोस्तों आपका कहाँ से होता है, मूर्धन्य से होता है, ठीक है। डॉ मूर्धन्य से किस किस का उच्चारण होता है, ट वर्ग, ट ठ ड ढ ण, ट ठ ड ढ ण, इनका उच्चारण कहाँ से होता है दोस्तों, मूर्धन्य होता है। अणो और अढो, जिसके नीचे बिंदा लगेगा, अणो और अढो, जिसे द्विगुण व्यंजन या उच्छित व्यंजन कहते हैं, इनका उच्चारण भी मूर्धन्य से होता है। और ये मूर्धन्य सौ, ये इस प्रकार का जो सौ होता है ये मूर्धन्य सौ, इसको मूर्धन्य सौ बोलते हैं, इसका उच्चारण भी मूर्धन्य से होता है। और रॉ का उच्चारण भी दोस्तों क्या होता है, मूर्धन्य से ही होता है। रॉ का उच्चारण भी दोस्तों मूर्धन्य से ही होता है। एक आ, आ, एक आप आगे जाके वत्स्य व्यंजन भी पढ़ेंगे, वत्स्य में भी दोस्तों रॉ, रॉ को वत्स्य व्यंजन में भी काउंट किया जाता है, ठीक है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो ट वर्ग का उच्चारण मूर्धन्य होता है। ट वर्ग का उच्चारण स्थान कौन सा है दोस्तों, मूर्धा है, जो मैंने आपको बता ही दिया था। और मूर्धन्य में कौन सा स्वर होता है, री जो स्वर होता है दोस्तों, इसका उच्चारण भी कहाँ से होता है, मूर्धन्य से ही होता है। ट ठ ड ढ आते हैं। हिंदी में मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन कौन सी है, ट ठ ड ढ मूर्धन्य ध्वनियाँ है। च छ ज झ य तालव्य ध्वनियाँ है। प फ ब भ म ओष्ठ्य ध्वनियाँ हैं। त थ द ध न दोस्तों आपकी क्या है, दंत ध्वनियाँ है। आंसर हो जाएगा मूर्धन्य, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सा मूर्धन्य ध्वनि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, कौन सा आपके इसमें से मूर्धन्य ध्वनि नहीं है, या प्रश्न आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो इसमें से दोस्तों जो अढ़ होगा ना, ये मूर्धन्य ध्वनि में काउंट नहीं किया जाएगा अगर इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। वैसे होता ही मूर्धन्य ही है, लेकिन अढ़ का उच्चारण जो होता है प्योरली मूर्धन्य से नहीं होता है, अणो और अढ़ो का, इसलिए इसे मूर्धन्य नहीं माना जाता है। अगर ऑप्शन में अणो और अढ़ो के यही ऑप्शन दे रखे हैं, आपको इसी में सेलेक्ट करना है, तो आप इसी को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर कहीं पे अणो भी दिया गया है और प भी दिया गया है, फिर पूछा जाता है मूर्धन्य नहीं है, तो फिर आप उस कंडीशन में प करेंगे, ठीक है। अणो जो है मराठी से आई ध्वनि मानी जाती है। अगला है ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन आते हैं दोस्तों, तो ट ठ ड ढ ण कौन से होंगे दोस्तों, मूर्धन्य होंगे। अगला प्रश्न है उच्चारण की दृष्टि से कौन सा विकल्प शुद्ध है। सौ का उच्चारण दंत्य से होता है, ये बिल्कुल सही दोस्तों। इस सौ का उच्चारण क्या होता है, इसको तालव्य सौ बोलते हैं। चौ का उच्चारण कहाँ से होता है, चौ छ जो जो यो, ये तालव्य से होता है, ठीक है। ये सौ का उच्चारण कहाँ से होता है, इसको बोलते हैं मूर्धन्य सौ। तो कौन सा सही है पूछा गया है, तो सौ, इस सौ का उच्चारण दोस्तों क्या होता है, दंत्य से होता है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाएंगे। सौ क्या हो जाएगा, दंत्य उच्चारण स्थान की दृष्टि से शुद्ध विकल्प है। कंठ वर्ग में अ आ क वर्ग ह और विसर्ग आते हैं। तालव्य में ई ई चौ वर्ग सौ और यो आते हैं, ठीक है। मूर्धन्य वर्ग में री आता है, टो वर्ग आता है, र और सौ आता है, ठीक है। और दंती वर्ग में तो वर्ग आता है, लॉ भी दोस्तों दंती वर्ग में आता है, और जो ये दंती सौ है ये भी दंती वर्ग में आता है, ये आपको याद रखना है। खासकर दोस्तों ये अनुनासिक सॉरी जो आपके अंतस्थ व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं, चार होते हैं, य व र और ल, जिन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है, ठीक है। इसी के साथ में चार ऊष्मीय व्यंजन होते हैं, तालव्य सौ, मूर्धन्य सौ, दंत स्यो और ह। इनका उच्चारण आपको याद रखना होता है। इसमें जिस य का उच्चारण कहाँ से होता है, इसका उच्चारण तालव्य से होता है। व और फ का उच्चारण कहाँ से होता है, दंतोष्ठ से होता है। र का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है, र का उच्चारण अगर डायरेक्टली दोस्तों बात की जाए आपका रॉ का उच्चारण होता है मूर्धन्य से, ठीक है। लॉ का उच्चारण कहाँ से होता है? लॉ का उच्चारण दोस्तों आपका कहाँ से होता है? दंत से होता है, ये आपको याद रखना है। ऐसे तालव्य सौ इसका उच्चारण तालव्य से होता है, इस सौ का उच्चारण मूर्धन्य से होता है, इस सौ का उच्चारण दंत से होता है। और ह का उच्चारण कहाँ से होता है? कंठी से होता है। ह को स्वरतंत्री, काकल्य, अलीजीवी भी कहा जाता है। तो वर्ग की ध्वनियों के उच्चारण स्थान कौन कौन से हैं? तो, थो, दो, धो, नौ, ये क्या होते हैं? दंत्य होते हैं, ठीक है। थ वर्ग का किस व्यंजन में आते हैं? तो, थो, दो, धो, नौ, वही दोस्तों आपके दंत्य में आते हैं, ठीक है। अगला है तो वर्ग का उच्चारण कहाँ से होता है? दंत्य से होता है, ठीक है। वही सब दोस्तों एग्जाम्पल्स है जो मैंने आपको पहले ही बता रखे हैं, ठीक है। अगला बात करते हैं, प्रश्न है आपका निम्न में से दंत्य वर्ण कौन कौन से हैं दोस्तों? तो दंत्य वर्ग हैं आपके तो, थो, दो, दो, नौ, ठीक है। ये सभी दंत्य वर्ग में आते हैं। इसके अलावा सौ और लौ भी दंत्य वर्ग में आता है, इस प्रकार का सौ और लौ। दो ध्वनि का उच्चारण स्थान के आधार पर होता है। दो ध्वनि का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? तो तो, थो, दो, दो, नौ दंत्य से होता है, ठीक है। तो पांच पांच का पेयर है दोस्तों, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, तो वर्ग, प वर्ग, उसी से आपके सारे कॉन्सेप्ट हो जाएंगे। के टी एम दो, कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य, ओष्ठ, ऐसे करके आप कॉन्सेप्ट बना लीजिएगा, याद हो जाएगा। दंत्य ध्वनि कौन सी है? देखिए वही तो वर्ग के अलावा मैंने बताया था सौ और लौ, ये भी उसमें आते हैं, तो लौ इसका आंसर हो जाएगा। लौ का उच्चारण भी कहाँ से होता है? उसी से होता है। तो एक आप चार टाइप का बना लीजिए, उसमें लिख लीजिए जैसे मैंने आपको बताया था। जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगने से होता है, जो जीभ के कारण जिसका उत्पादन होता है, दांतों पर टच होने से होता है, वो होते हैं हमारे दंत्य वर्ग के अंतर्गत सभी आते हैं, ठीक है। दंत्य ध्वनि कौन कौन सी है दोस्तों यहाँ पे? तो आपकी क्या है? दंत ध्वनि है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही करते हैं। आज की इस वीडियो में हमने बावन क्वेश्चन किए हुए हैं और मैंने आपको भरपूर कॉन्सेप्ट बताया है के टी एम दो का। और इसमें दोस्तों जो ये पांच वर्ग होते हैं, इन पांच के पांच वर्गों को क्या कहा जाता है? स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? पच्चीस होती है, आपको याद रखना है। कितनी होती है? पच्चीस होती है। व्यंजनों की संख्या दोस्तों लेखन के आधार पर व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? लेखन के आधार पर होती है उनतालीस, और उच्चारण के आधार पर कितनी होती है? उच्चारण के आधार पर दोस्तों कितनी होती है? तैंतीस होती है, ये आपको याद रखना है। जिसमें पांच आपके स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत पच्चीस आ जाते हैं। अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं दोस्तों? चार आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं, य, व, र और ल, ये आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं। इसके अलावा चार आपके ऊष्म व्यंजन होते हैं दोस्तों, कौन कौन से? तालव्य सौ, मूर्धन्य सौ, दंत्य सौ और ह। यही सब आपके दोस्तों क्या होते हैं? मेनली उच्चारण की दृष्टि से आपके मुख्यतः व्यंजन कहलाते हैं, जिनकी संख्या होती है तैंतीस। पच्चीस वो थे स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ हो गए और चार उष्म हो गए। कभी कभी आपसे डायरेक्टली प्रश्न पूछाएगा कौन से अंतस्थ व्यंजन होते हैं? य, व, र, ल दोस्तों आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं, ठीक है, जिसमें इनका उच्चारण स्थान आपको याद रखना है। य का उच्चारण होता है तालव्य से, र का उच्चारण दोस्तों आपका कहाँ से होता है? र का उच्चारण आपका मूर्धन्य से भी होता है और वत्स्य से भी होता है, जो कि हम आगे बात करेंगे, ठीक है। लौ का उच्चारण कहाँ से होता है? लौ का उच्चारण दंत्य से भी होता है और वत्स्य से भी होता है दोस्तों, ठीक है। वहीं व का उच्चारण दोस्तों कहाँ से होता है? दंतोष्ठ से होता है, ठीक है, जिसमें य और व को क्या कहता है? य और व को अर्धस्वर कहा जाता है, र को लुंठित या प्रकंपित कहा जाता है और लौ को दोस्तों क्या कहता है? लौ को पार्श्विक कहा जाता है। क्या कहता है? पार्श्विक कहा जाता है। उसी प्रकार से ऊष्म व्यंजन में सौ, तालव्य सौ, मूर्धन्य सौ, दंत्य सौ और ह। ह का उच्चारण कहाँ से होता है? ह का उच्चारण हमारा कंठ से होता है, ठीक है। उत्क्षिप्त व्यंजन या द्विगुण व्यंजन अणौ और अढौ जिसके नीचे बिंदी लगे रहता है, ठीक है। आयोग वह अनुस्वार और विसर्ग, ये सभी चीज़ें दोस्तों मैंने आपको आज की वीडियो में बता दी हैं। हमारे कॉन्सेप्ट लगभग पूरे हो गए हैं, आगे हमारे चार कॉन्सेप्ट बचे हुए हैं बस, अल्पप्राण, महाप्राण, अघोष और सघोष वाला, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। उसके बाद में आपका एक पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा और आसानी से आप इस टॉपिक के सभी प्रश्न, कोई भी प्रश्न आपसे किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछते हैं दोस्तों, आप इसको कर सकते हैं। बस आप थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, मध्य स्वर कौन सा है, पश्चिम स्वर कौन सा है, स्पर्श व्यंजन कौन सा है, द्विगुण कौन सा है। थोड़ा सा टाइम लेगा लेकिन दोस्तों अगर आप अच्छे तरीके से वीडियो देखेंगे आप आसानी से कर लेंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मैंने आपको भरपूर चीज़ें बताने की कोशिश की है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। धन्यवाद।